असलाम अलेकूम आज मैं आप लोगों के साथ बेसन के दही वड़े ये बहुत ही टेस्टी रेसिपी शेर कर रही हूँ ये रमजान की एक बहुत ही फेमस रेसिपी है जो हर घर में बनती है तो चलिए ये यम्मी और डेलिशियस रेसिपी हम शुरू करते हैं और ये बहुत से लोगों की फेवरेट भी है बेसन के दही वड़े बनाने के लिए सबसे पहले हम बेसन का एक बैटर तयार करके रख लेते हैं उसके बाद हम उसे फ्राइ कर लेंगे लेकिन सबसे पहले बैटर के लिए जो इंग्रीडियन जरूरी है हम देख लेते हैं इसके लिए हमें चा पेस्ट के हिसाब से दाल लें, आधा रीस्पून लाल मिच पाउडर, कुकिंग सोडा वान बाई फोर टीस्पून, एक टीस्पून आधरा कहसुन का पेस्ट, हम इसमें एक टीस्पून तेल भी दाल देते हैं, नॉर्मल वजीटेबल ओईल, तेल दालने से बेसन के वड़े अच्छे से स्मूध बनेंगे, चलिए, अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी दाल के इसे मिक्स कर लेते हैं, बैटर हमारा तयार है, इसके कंसिस्टेंसी देखे आप, ना ज्यादा पतला और ना ज्यादा गाढ़ा, अगर आपके पास अजवैन ना हो, तो आप ए ऐसे ही 15 मिनिट के लिए रख देते हैं, इसके ओपर लिट बन कर दें, उसके बाद हम इसे फ्राइ कर लेंगे, 15 मिनिट हो चुके हैं, तेल भी हमारा अच्छे से गरम हो चुका है, चलिए, अब हम बेशन के वड़े फ्राइ कर लेते हैं, बैटर धीरे से दालिए, आपको जितने साइस के चाहिए, आप उत्ते साइस के वड़े बना सकते हैं, बैशन के वड़े हमारे अच्छे से फ्राइ हो रहे हैं, मीरियम फ्लेम पे इन्हें फ्राइ करें, इन्हें करते रहिए, पहला बैच फ्राइ होके रेडी है, देखिए यह भी से कितने टेस्टी लग रहे हैं, बागी जो वड़े हैं वो भी मैं फ्राइ कर लेती हूं, वड़े हमारे तयार हैं, नेक्स्ट हम एक दही का मिक्सर तयार करके रख लेते हैं, जिसके लिए हमें चाहिए 500 ग्राम दही, दही को अच्छे से फेंट लेते हैं, दही को अच्छे से फेंटने के बाद हम इसमें थोड़ा सा पानी दाल देते हैं, ज्यादा नहीं बस थोड़ा सा ही दाली है, तो फिस से मिक्स कर लें, अब हम इसमें एक टीस्पुन बारिक कटी हुई अद्रक दाल देते हैं, तोड़ा सा नमक यहां आधाट इस्पुंदाल रही हूं चतने के बाद में हम फिर से आड़ कर सकते हैं थोड़ा सा बारीक कटा हुआ पुदीना इसे भी मिक्स कर लेते हैं यह रेड़ी है चलिए इस रेसिपी के नेक्स्ट स्टेप के और हम बढ़ते हैं बेसन के वड़ों को फ्राइ करने के बाद हम इसे थोड़े से पानी में भीगने के लिए रख देते हैं बस एक पांच मिनिट के लिए इस तरह से करने से बहुत ही ज्यादा स्मूध बनेंगे ऐसे ही करके मैं सब ही वड़े अच्छे से देखी इस तरह से प्रेस करके रख लेती हूं अभी हम इन वड़ों को इसमें रख लेते हैं इन्हें रखने के बाद जो दही है इसके उपर डाल देते हैं इसके उपर थोड़ा सा चाट मसाला स्प्रिंकल कर लेते हैं और थोड़ा सा लाल मिर्श पॉडर भी इन दही वड़ों में एक लास्ट स्टेप बाखी है वो है टेमपरिंग तो चलिए उसकी तैयारी शुरू कर लेते हैं टेमपरिंग के लिए पैन में एक टेबल स्कून तेल कर लेते हैं तेल गरम हो चुका है इसमें आधारी स्कून जीरा दाल देते हैं राय आधारी स्कून थोड़े से बारी कटेवे करी पतायाने करेपक इसे सौटे कर लेते हैं एक या दो लाल सूखी मिरश भी दाल देते हैं, इसे भी सौटे कर लें। चलिए आप हम फ्लेम बन कर देते हैं और टेंपर रिंग को ठोड़ा ठंड़ा होने की रिए रख देते हैं हम इसके ऊपर थोड़ा सा ग्रेट किया हो गाजर याने कैरेट भी दाल देते हैं बहुत अच्छा कलरफुल लगेगा यह आप्शनल है नेक्स इसके ऊपर हम अब टेमपरिंग दाल देते हैं देखिए हमारे मज़ेदार बेशन के दही वड़े अब तैयार है दही वड़े को किस तरह से सर्व करते हैं मैं आपको दिखा देती हूँ यहां दही वड़े में मैंने कम्प्लीट दही का यूज नहीं किया है देखिए अभी बहुत सा दही बागी है हमारे पास क्योंकि अगर आप पूरा दही इसमें डाल देंगे तो यह जो वड़े हैं वो पूरा दही को अब्जॉब कर लेंगे इसलिए सिर्फ सर्व करते वक्त हम वो दही का इस्तेमाल करेंगे मैं आपको दिखा देती हूँ एक सर्विंग बर्ल में हम यह वड़े निकाल लेते हैं इस तरह से निकालने के बाद हम इसके ऊपर दही डाल देते हैं इसे चाट मसाला से थोड़ा से गार्निश कर लेते हैं थोड़ा लाल मिच पाउडर और थोड़ा से ग्रेटिट गाजर देखिए अब कितने टेस्टी लग रहे हैं हमारे दही वड़े इस तरह से आप सर्व करेंगे तो खाते वक्त बहुत ही ज्यादा मज़ा आएगा दही भी अच्छे से आएगा और वड़ा भी बहुत स्मूथ और टेस्टी लगेगा वरना अगर हम पहले ही पूरा दही डाल देंगे तो जब खाते वक्त दही मुँ में नहीं आएगा इसलिए हम इस तरह सर करते हैं अगर आपको मेरी रेसिपी पसनाई तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और कॉमेंट सेक्शन में बताएं आपको मेरी रेसिपी कैसी लेगी और इसे ज़रूर ट्राइ भी करें बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार बनने वाली है यह आपके घर में सभी लोगों को पसनाएगी लाइक शेर और कॉमेंट करना ना भूलें अस्सलाम अलेकूम